सिरसिला नाम के गांव में कृष्णा अचार का व्यापार करती थी। वो मुसली से कूटकर मसाले बनाया करती थी। उसके अचार की बहुत लोग वाहवाही करते थे, बहुत लोग खरीदते थे उससे अचार। तरह तरह के अचार बनाकर बेचती थी कृष्णा। कुछ ही दिनों में आसपास के गांव में भी उसके अचार का बोलबाला हो जाता है। लोग उसके पास आकर अचार खरीद के ले जा रहे थे। ये देख कृष्णा की पड़ोसन लक्ष्मी को काफी जलन होती थी। वो भी कृष्णा की सफलता देख पैसों के लालच से अचार बनाकर बेचना शुरू करती है। लेकिन उसके अचार इतने स्वादिष्ट नहीं थे, कोई पसंद नहीं करता था। लक्ष्मी इस बात से नाराज थी। किसी भी तरह इस कृष्णा का व्यापार बढ़ने नहीं दूंगी। मेरे सामने मेरे दुश्मन की यूं प्रगति मैं देख नहीं सकती। लक्ष्मी कृष्णा के व्यापार को बिगाड़ने की हर कोशिश करती थी, पर वो सफल नहीं होती। दिन बीत रहे थे। एक दिन कृष्णा को एक बड़ी ऑर्डर मिलती है। उसे पूरा करके वो देने जा रही थी। तभी रास्ते में उसे एक लड़की दिखाई देती है। वो लड़की रो रही थी। कृष्णा उसके पास जाकर, बेटा कौन हो तुम? यहाँ बैठकर क्यों रो रही हो? तब वो बच्ची रोते हुए, माँ मुझे यहाँ छोड़कर चली गई, अब तक वापस नहीं आई। ओह, तुम्हारी माँ का नाम क्या है? तुम कौन से गांव की रहने वाली हो? कृष्णा पूछती है। माँ का नाम, माँ का नाम माँ है और गांव का नाम नहीं पता। अरे बेटा, तुम नहीं जानती? बेचारी। यूं कृष्णा को उस पर दया आती है। वो उसे अपने साथ घर ले जाती है, अपनी बेटी की तरह उसका ख्याल रखती है। दिन बीत रहे थे। वो बच्ची एक दिन, कृष्णा माँ तुम यहाँ अकेली ही रहती हो? क्या तुम्हें भी मेरी तरह तुम्हारी माँ अकेला छोड़ गई थी? यूं पूछती है। तब कृष्णा हंसकर, नहीं बेटा, मेरे माँ बाबा तो भगवान के पास चले गए हैं। मेरी शादी हुई थी, वो देखो फोटो में है ना उनसे, पर वो भी मुझे छोड़कर चले गए। कृष्णा दुखी होकर कहती है। उतने में एक व्यक्ति वहां आता है।
कृष्णा, अरे तुम भी ऐसा करोगी, मैंने सोचा नहीं था। अरे क्या हुआ, ऐसा क्यों कह रहे हैं आप? कृष्णा पूछती है। अरे फफूंद वाले अचार दे गई तुम, सारे ग्राहक मुझे कितना भला बुरा कह रहे हैं। इसके बाद से तुम्हारे अचार कभी नहीं लूंगा, बस बहुत हो गया। कृष्णा के लाख मनाने पर भी वो आदमी नहीं सुनता, वहां से चला जाता है। कृष्णा व्यथित होकर, यह कैसे हुआ? मैं तो कितने ध्यान से अचार बनाती हूँ, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। यूं सोचकर दुखी होती है। कुछ देर बाद एक औरत आकर, कृष्णा अरे कैसे अचार दे गई तुम, बड़ी गंदी बू आ रही है उसमें से। इसके बाद हमारी दुकान पर नहीं बिकेंगे तुम्हारे अचार। थोड़ा नाम क्या हो गया, बस बाकी लोगों की तरह ऐसे ही काम करने लगी तुम, हैं? यूं बहुत कुछ उल्टा सीधा सुनाकर वो औरत भी वहां से चली जाती है। दिन बीत रहे थे। कृष्णा का अचार का व्यापार नुकसान में था। ये क्यों, कैसे हुआ, वो समझ नहीं पा रही थी। मन ही मन, ओह, ये लड़की यहां आने के बाद से ही ये सब हो रहा है। इसकी कुंडली में दोष है शायद, इसीलिए इसकी मां इसे रास्ते पर छोड़ गई होगी। हाय, उसके ग्रहों का असर मेरे व्यापार पर हो रहा है। इसे यहां से जल्द से जल्द भेजना होगा। यूं सोच कृष्णा उस रात उस बच्ची को जब वो सो रही थी तब उसे उठाकर दूर एक जगह छोड़ आती है। अगले दिन सुबह एक स्वामी जी उसे देख लेते हैं। वो रोए जा रही थी। कृष्णा माँ, आ, कृष्णा माँ तुम कहाँ हो? ओ, स्वामी जी मुझे कृष्णा माँ के पास ले चलिए। इस पर स्वामी जी कहते हैं, बेटा रो मत, ये बताओ तुम कौन हो, यहां कैसे आई? तब वो बच्ची, स्वामी जी मुझे मेरी माँ रास्ते पर छोड़ गई, फिर अचार बेचने वाली कृष्णा माँ मुझे अपने साथ घर ले गई। मैं यहाँ कैसे आई मैं नहीं जानती। आ। स्वामी जी कृष्णा को जानते थे, पर वो ऐसा क्यों करेगी, ये सोच स्वामी जी उस बच्ची को लेकर कृष्णा के घर जाने लगते हैं। उतने में सामने से कृष्णा ही आ रही थी। वो बच्ची को देख, बेटा तुम ठीक तो हो ना? सब मेरी ही गलती है, मैंने ही तुम्हारे बारे में गलत सोचा और तुम जैसी मासूम को यहाँ छोड़ गई।
स्वामी जी, भगवान का शुक्र है कि आपने इसे देख लिया, वरना न जाने क्या हो जाता। हा, हा। कृष्णा रोने लगती है। कृष्णा, तुम इसे यहाँ क्यों छोड़ गई? स्वामी जी पूछते हैं। तब कृष्णा उन्हें सारी बातें बताती है। इस पर स्वामी जी हंसने लगते हैं। अरे, तुम सच्चाई ही नहीं जानती, फिर इस बच्ची के कारण नुकसान हो रहा है, ये कैसे सोच लिया तुमने? क्या तुम इस बच्ची के बारे में जानती हो? नहीं ना? सुनो, इसका नाम गौरी है, इसकी मां का नाम राधा, इसके बाबा इस दुनिया में नहीं है। राधा एक बीमारी से जूझ रही थी। सरकारी अस्पताल में इलाज के लिए उसे भर्ती होना था। बच्ची को कौन देखेगा, कौन संभालेगा, ये सोच वो उसे अनाथाश्रम में रखना चाह रही थी, पर किसी अनाथाश्रम में इसका स्वीकार नहीं किया क्योंकि इसकी मां जिंदा थी। इस बात से परेशान राधा ने गौरी को आश्रम के सामने छोड़कर मौत को गले लगाया। सिर्फ और सिर्फ अपनी बेटी के बारे में सोचकर उसने ये निर्णय लिया। आश्रम के लोगों ने भी इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। उसी समय तुमने उसे आसरा दिया। ये है इस बच्ची की असली कहानी। ये सुनकर कृष्णा व्यथित हो जाती है। स्वामी जी, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने इस बच्ची को गलत समझा, पर मेरे व्यापार में जो नुकसान हो रहा है उसका क्या? स्वामी जी कहते हैं, क्या हुआ तुम खुद ही देख लो। स्वामी जी अपनी मंत्र शक्ति से कृष्णा को सच्चाई दिखाते हैं। लक्ष्मी कृष्णा के अचार किसी और से खरीदवा कर उसमें पानी मिलाती थी, कुछ बोतलों में बदबू वाला तेल डालती थी। खुद से ही जो मैंने सोचा वैसा ही कर दिया। अब इन सब बोतलों को दोबारा कृष्णा के घर पहुंचाना होगा। यूं सोच रात के समय लक्ष्मी कृष्णा के घर में जाकर नई बोतलों की जगह मिलावट की हुई बोतल रख देती है और फिर चुपचाप वहां से चली जाती है। कृष्णा ये सब देख, हाय राम, ये ऐसा कुछ करेगी, मैंने सोचा नहीं था, यूं कहकर दुखी हो जाती है। चिंता मत करो कृष्णा, इसका जवाब तुम्हें ही देना होगा। यूं कहकर स्वामी जी एक जादुई मुसली कृष्णा को देते हैं। कृष्णा, ये मुसली तुम्हें तरह तरह के अचार बनाने में मदद करेगी। तुम्हें उसके लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। साथ ही ये मुसली सोने की मुद्राएं भी देगी। ये बात किसी से मत कहना।
पर हाँ, लक्ष्मी को इसकी जानकारी हो जाए ऐसा कुछ करो, फिर देखो क्या होता है। स्वामी जी कहते हैं। कृष्णा भी ठीक है कहकर स्वामी जी को धन्यवाद देती है। फिर वो मुसली लेकर घर चली जाती है। अगले दिन सुबह लक्ष्मी को सुनाई दे इसलिए आंगन में खड़े होकर कृष्णा कहती है, गौरी, इतने दिन मैं जो स्वादिष्ट अचार बना रही थी ना, इसी मुसली के बदौलत। बस इसे कह दो, ये तरह तरह के अचार यूं पेश करती है। इतना ही नहीं, सोना भी देती है। तुम जो मांगो ये दे देगी। ये जादुई मुसली है। तुमसे मैं ये सब इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अब से ये काम तुम्हें ही संभालना है। इस मसाले को मुसली से कूटती रहो, मैं अभी आई। यूं कहकर कृष्णा घर के अंदर चली जाती है। फिर गौरी मुसली लेकर कूट रही थी। उसमें से तरह तरह के अचार आ रहे थे, सोना आ रहा था। लक्ष्मी दूर से ये सब देख रही थी। अब जान गई इसका सीक्रेट, ये मौका हाथ से जाने न पाए। आज रात ही उस जादुई मुसली को हासिल करके रहूंगी। लक्ष्मी ठान लेती है। फिर उस रात कृष्णा और राधा सो रहे थे। तब लक्ष्मी वो मुसली अपने घर ले जाती है और कूटना शुरू कर देती है। मुझे सोना दे दो, मुझे हीरे जवाहरात दे दो, मुझे बहुत सारे गहने चाहिए, यूं कहती है। उतने में वो मुसली हवा में उछलकर लक्ष्मी के पीछे पड़ती है उसे मारने के लिए। लक्ष्मी जान बचाकर भागने लगती है। बचाओ, बचाओ, कोई मुझे बचाओ। ये सब देख कृष्णा और गौरी हंसने लगती है। लक्ष्मी उनके पास जाकर, मुझे माफ कर दो कृष्णा, ये मुसली तो मेरी जान लेकर ही रहेगी आज, यूं कहती है। ये सुनकर मुसली वहीं रुक जाती है। लक्ष्मी को अपनी गलती का एहसास जो हो गया था, वो मुसली वहां से गायब होकर कृष्णा के घर आ जाती है। लक्ष्मी कृष्णा से, मुझे माफ कर दो कृष्णा, मेरी वजह से तुम्हें बहुत नुकसान झेलना पड़ा, आइंदा ऐसा कभी नहीं होगा। यूं माफी मांगकर लक्ष्मी वहां से चली जाती है। उस दिन से जादुई मुसली अचार बनाने में कृष्णा और गौरी की मदद करती है। वो दोनों भी खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत करती है। देवरिया गांव में शंकर और सुमन ये पति पत्नी रहते थे। उनकी बेटी का नाम था मीना।
वो रोज सुबह स्कूल जाती थी, शाम को घर लौटकर अपनी पढ़ाई किया करती। वो दोनों पति पत्नी सब्जियां बेचकर अपने परिवार का गुजारा कर रहे थे। एक दिन वो दोनों भी सब्जियां बेचते बेचते अलग अलग दिशाओं में चले जाते हैं। शंकर जिस रास्ते से जा रहा था उस रास्ते पर एक कार तेजी से आ रही थी। वो उस कार से टकराकर हादसे का शिकार बन जाता है। उसके दोनों पैर टूट जाते हैं। वहां लोग इकट्ठा होकर देख रहे थे। तभी सुमन वहां आ जाती है। इतनी भीड़ क्यों है, यूं सोच वो आगे जाकर देखती है। वहां शंकर को तड़पता देख, हाय राम, ये मेरे पति है, आप लोग यूं खड़े खड़े देख रहे हैं, कोई मदद कीजिए ना, यूं कहकर रोने लगती है। तभी डॉक्टर वहां आ जाती है। शंकर को अस्पताल ले जाती है। डॉक्टर उसका इलाज करती है, पर अफसोस शंकर के दोनों पैर काटने पड़ते हैं। तब से शंकर बिस्तर पर ही लेटा रहता था। सुमन अकेले ही सब्जियां बेचा करती थी। दिन बीत रहे थे। गांव वाले नई बीमारी के बारे में आपस में बातें कर रहे थे। वो सुनकर मीना, हाँ इसीलिए हमारे स्कूल को भी छुट्टी दे दी है, उनसे कहती है। उतने में सुमन भी वहां आ जाती है। यूं सब कुछ बंद कर दिया तो हमारे जैसे लोग क्या काम करेंगे? काम नहीं होगा तो कमाएंगे क्या और खाएंगे क्या? तब वो लोग कहते हैं, कुछ देर सहूलत दी है लॉकडाउन में, उतने समय में हमें अपना व्यापार कर लेना होगा। यूं आपस में बातें करने के बाद सुमन मीना को लेकर घर चली जाती है। उस दिन मीना पूछती है, माँ क्या सोच रही हो? सुमन जवाब नहीं देती। मीना कहती है, माँ तुम मेरे बारे में सोच रही हो, चिंता मत करो, जो होगा देखा जाएगा। चिंता करने से क्या मिलेगा? बाबा को देखो, खुश रहते हैं ना वो। हमारी खुशी में ही उनकी खुशी है और उनकी खुशी में हमारी। तुम यूं दुखी रहोगी तो हम भी दुखी हो जाएंगे माँ। मैं तुम्हारे बाबा के बारे में ही सोच रही हूँ बेटा। कल से लॉकडाउन लगेगा, दिन भर घूमकर सब्जियां बेचने से थोड़े पैसे मिलते थे। अगर कल से थोड़ी देर के लिए ही बाहर जाना होगा, उतने समय में कैसे बेचूं सब्जियां? कौन खरीदेगा? कुछ समझ में नहीं आ रहा। मीना कहती है, माँ चिंता मत करो, अड़ोस पड़ोस के लोग हमारे घर आकर भी तो सब्जी खरीद सकते हैं। अगले दिन से लॉकडाउन शुरू हो जाता है। सुमन कुछ देर सब्जियां बेचकर घर लौटती है।
बाद में जिन्हें जरूरत होती है वो लोग सुमन के पास घर पर आकर ही सब्जियां खरीदने लगते हैं। यूं सब्जियों का व्यापार चल रहा था। दिन बीत रहे थे। सुमन की तबीयत भी बिगड़ जाती है। शंकर की तबीयत तो वैसे भी ठीक नहीं थी। देखते देखते मीना की तबीयत भी बिगड़ जाती है। उन्हें कुछ समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है। एक दिन पड़ोस के घर में रहने वाली शारदा सब्जियां लेने उनके घर आती है। सुमन भाभी, अरे ओ सुमन भाभी, सब्जियां हैं क्या? यूं पूछती है, पर अंदर से कोई जवाब नहीं आता। तब शारदा अंदर जाकर देखती है। तीनों की हालत देख, हाय राम, तुम तीनों की ये क्या हालत हो गई है, मैं अभी डॉक्टर को ले आती हूँ। यूं कहकर फिर शारदा डॉक्टर के पास जाकर सारी बातें बताती है। डॉक्टर तुरंत आकर उनका इलाज शुरू कर देती है। उन्हें ऑक्सीजन की सप्लाई भी देती है। दवाइयां देकर समय पर खाने को कहती है। कुछ ही दिनों बाद एक दिन सुमन, भूख लगी है, भूख लगी है, खाना चाहिए, यूं चिल्ला रही थी। ये सुनकर मीना, माँ भूख लगी है, रुको मैं तुम्हारे लिए कुछ बनाकर लाती हूँ, यूं कहती है। रसोई में जाकर मीना खाना बनाने लगती है। फिर माँ को अपने हाथों से खिलाती है। सुमन कहती है, हे भगवान, ये कैसी मुश्किल घड़ी है, कभी सोचा नहीं था कि ऐसा दिन भी देखना पड़ेगा, यूं व्यथित होकर कहती है। बाद में मीना शंकर को भी खाना खिलाकर दवाई दे देती है। मीना की तबीयत में सुधार आ रहा था। माँ बाबा की तबीयत ठीक ना होने पर मीना ही उनकी देखभाल कर रही थी। छोटी उम्र में इस बच्ची को क्या कष्ट उठाने पड़ रहे हैं, ये देख पड़ोसी, अरे रे बेचारी बच्ची, सारे घर की जिम्मेदारी यही संभाल रही है। ये मनहूस बीमारी भी ऐसी है कि लोग एक दूसरे की मदद चाहकर भी नहीं कर सकते। संक्रमण का धोखा भी तो है, यूं कहते हैं। मीना उनकी बातें अनसुनी कर देती है। उतने में डॉक्टर उन्हें देखने आती है। दवाइयां देकर जाने लगती है। तभी मीना पूछती है, डॉक्टर सारे लोग इस बीमारी से डर रहे हैं, पर आप यहाँ आती हैं, आपको संक्रमण का डर नहीं लगता? तब डॉक्टर कहती है, बेटा ये बीमारी एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलती जरूर है, पर सही एहतियात बरतने से इस संक्रमण से खुद को बचाया भी जा सकता है। मैं तो एक डॉक्टर हूँ, मैं अगर ऐसा सोचकर डर के घर बैठ गई तो तुम लोगों को सही इलाज कैसे मिलेगा? इसीलिए सारे डॉक्टर सावधानी से अपना ख्याल रखते हैं और लोगों की सेवा करते हैं। यूं कहकर डॉक्टर चली जाती है। मीना बाहर आकर पड़ोसियों से, सच में अगर आप हमारी मदद करना चाहते हैं तो यूं नहीं सोचेंगे। डॉक्टर भी तो इंसान है, पर वो हमारी सेवा करने से पीछे नहीं हटती। मैं आपको हमारी मदद के लिए बुला नहीं रही हूँ, फिर ये बताना चाहती हूँ कि अगर कोई असहाय गरीब दिखाई दे तो जरूर उसकी मदद कीजिएगा। यूं कहकर मीना घर में चली जाती है। वो बातें सुनकर शारदा, इतनी सी बच्ची है पर बात तो बड़ी अकल की कर दी इसने, यूं कहकर अपने अपने घरों में चले जाते हैं। मीना खाना बनाकर अपने माँ बाबा को खिला रही थी। घर के सारे काम, सफाई, कपड़े धोना, बर्तन मांजना वो खुद करती है। उसकी मेहनत देख सुमन शंकर से कहती है, देखिए हमारी बेटी हमारे लिए कितने कष्ट उठा रही है। अब हम उसके माँ बाबा नहीं बल्कि वही हमारी माता पिता सब कुछ है। शंकर भी व्यथित होकर, सही कह रही हो तुम सुमन, भगवान मेरे साथ ऐसा करेगा मैंने सोचा न था, और हम दोनों यूं बिस्तर पर बीमार पड़े रहेंगे ऐसे तो मैंने कभी नहीं सोचा। हमारी बदकिस्मती है, हमारी बेटी के नसीब में इतने कष्ट लिखे हैं भगवान ने, यूं कहता है। कुछ और दिन बीत जाते हैं। मीना घर के काम करते करते माँ बाबा का अच्छे से ख्याल रखती है। धीरे धीरे सुमन की तबीयत में भी सुधार आता है। शंकर भी ठीक हो जाता है। मीना, तुमने हमारी बहुत सेवा की है बेटा, अब मैं ठीक हो गई हूँ ना, तुम आराम करो, ये काम मैं कर लूंगी, सुमन कहती है। माँ, अभी तो तबीयत ठीक हुई है तुम्हारी, थोड़े दिन आराम करो वरना कमजोरी आ जाएगी, मीना कहती है। आराम करने चली जाती है। बाद में डॉक्टर वहां आती है, उनकी तबीयत के बारे में पूछती है। वो कहती है, आप बहुत किस्मत वाले हैं, इस बीमारी से जल्दी ठीक हो गए, भगवान की दया है आप पर। सुमन कहती है, हाँ डॉक्टर, हमारा भगवान मेरी बेटी के रूप में हमारे साथ है। इसने हमारी बहुत सेवा की, हमें समय पर खाना खिलाया, दवाइयां दी। इतनी छोटी उम्र में हमारे लिए कष्ट उठाकर हमें इस बीमारी से बचा लिया इसने। ऐसी बेटी किस्मत वालों को ही नसीब होती है डॉक्टर। यूं कहकर वो मीना को गले लगाती है। डॉक्टर भी, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। मीना रोते हुए कहती है, माँ तुम दुखी मत हो, मैंने आपकी सेवा ही तो की है। मैं भी बड़ी होकर इनकी तरह पढ़ लिख कर डॉक्टर बनना चाहती हूँ, लोगों की सेवा करना चाहती हूँ।
सुमन कहती है, जरूर बेटा, मैं तुम्हें खूब पढ़ाऊंगी, डॉक्टर बनाऊंगी। तब डॉक्टर भी, आपकी बेटी सचमुच बड़ी होशियार है, आप इसे आगे पढ़ाइएगा जरूर। यूं कहकर वहां से चली जाती है। शंकर भी मीना से, बेटा मैं तुम्हारी पढ़ाई के लिए जो बन पाए करूंगा, तुम्हारी पढ़ाई के लिए घर भी बेचना पड़े तो कोई गम नहीं, पर तुम अच्छे से पढ़ना, डॉक्टर बनना, ठीक है ना? मीना भी ठीक है बाबा यूं कहती है। मीना अपनी माँ का घर के काम में हाथ बटाते हुए बाकी समय मन लगाकर पढ़ने लगती है।